हाँ जी स्टूडेंट, वेरी गुड मॉर्निंग। आगे चलते हैं, कंटिन्यू करते हैं टॉपिक को। सर क्वेश्चन नंबर 1 आपकी किताब का ही है, ठीक है। कहता है कि कंपनी प्रोड्यूस करता है single product which sell 20 per unit, यानी सेलिंग प्राइस पर यूनिट है, सेलिंग प्राइस पर यूनिट 20 रुपए। वेरिएबल कॉस्ट क्वेश्चन में देता है 15 रुपीज़। फिक्स कॉस्ट क्वेश्चन में दे रहा है आपको कितने का सर, 6,30,000। और कुछ पॉइंट्स पूछे हैं। पहला पॉइंट आपको सेल बताना है, जब आप प्रॉफिट कमाएंगे 10% ऑन सेल्स पे। तो सर हमारा सेल्स ये है, इसके ऊपर कमाएंगे। लेकिन मुद्दे की बात देखिए, क्वेश्चन में यूनिट नहीं पता। अब यूनिट पता होता तो हम सीधा निकाल लेते 10%। तो लेट कर लेते हैं यहाँ पे, let unit is equal to x, और सेल्स क्या होता है sir, sales is equal to VC plus FC और प्लस प्रॉफिट। सेल्स नहीं पता तो एक्स यूनिट तो पता है, मल्टीप्लाई बाय 20। वेरिएबल कॉस्ट नहीं पता, यूनिट हमने मान लिया है तो एक्स इंटू में 15। FC पता है हमें 630। प्रॉफिट सेल्स का 20%, तो किसका, हमारा सेल्स तो 20x है ना, तो 20x का कितने परसेंट सर दे रखा है 10%, जो होता है 2x। Solve करते हैं, 20x is equal to 15x is equal to plus 630 और प्लस 2x। X की वैल्यू एक साइड कर देते हैं हम, 2x plus 2x, तो x की वैल्यू 17, 17 20, तो 3x हो जाएगा ये, और 630। यहाँ से हम यूनिट निकाल पाएंगे, तो 630 से डिवाइड करेंगे तो x is equal to 21, यानी सर 2,10,000 यूनिट अगर हम बेचते हैं ना तो हमारा प्रॉफिट 10% रहेगा। चलिए इसको एक स्टेटमेंट में प्रूफ भी कर लेते हैं, कई बार आ जाता है प्रूफ भी करिए। तो sir sales 2,10,000 multiply by 20, sir 42 lakh. VC minus करिए 2,10,000 मल्टीप्लाई बाय 15, तो 210 मल्टीप्लाई बाई 15, 3 15 सॉरी 31, और FC minus कर देंगे, है ना, FC। तो FC है हमारा 630, ये तो फिक्स रहेगा इरिस्पेक्टिव ऑफ यूनिट लेवल पे। तो इन सबको माइनस करके एक डिजिट निकाल लेते हैं। 42 लाख माइनस 31,50,000 माइनस 6,30,000, तो देखिए आंसर आया 4,20,000, that is हमारा प्रॉफिट। तो सेल्स कितना है हमारा 42 लाख, 42 लाख पे 10% बोला था तो प्रूफ भी हो गया हमारा 10% आ रहा है, ठीक है ना। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कहता है calculate sales price per unit। कहता है calculate sales price per unit, या ब्रिंगिंग हमने इसको डाउन कर दिया कितने यूनिट, 1,20,000। कैलकुलेट अगर ब्रेक इवन पॉइंट हमारा 20,000 हो तो बताइए हमें पर यूनिट सेल्स कितना करना होगा। यानी सर ब्रेक इवन पॉइंट पता है आपको। Question number 2, break even point क्या होता है sir? Fix cost divided by contribution CPU। तो ये आ गया हमारा 1,20,000। तो हमें पता क्या नहीं है, इसको CPU नहीं पता क्योंकि सेल्स प्राइस पूछ रहा है, CPU नहीं पता। चलिए FC रहने देते हैं, 630 डिवाइडेड बाय CPU को CPU छोड़ देते हैं, मल्टीप्लाई करिए और डिवाइड करिए, तो सर CPU आ गया हमारा 3 का। और सर CPU क्या होता है sir? Sir CPU contribution per unit sales minus VC। तो सर CPU 3 है, सेल्स नहीं पता लेकिन VC तो पता है ना 15, तो इधर ले जाके प्लस कर देंगे तो 18 रुपये हमारा क्या आएगा सेल्स। तो सर हमारा सेल्स 18 रुपीस होगा जब हमारा ब्रेक इवन पॉइंट यहाँ डाउन हो जाएगा। समझे बात आप? सेल्स कितना होगा हमारा 18 रुपये होगा जब न्यू ब्रेक इवन पॉइंट आ जाएगा। कहता है आगे MOS निकालिए if profit 60,000। आपको डिजायर सेल्स पूछ रहा है, इसे हम डिजायर सेल्स भी बोलते हैं। हम प्रॉफिट कमाना चाहते हैं 60,000, तो हमें बताइए मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होगा। ठीक है सर, यही करते हैं।
इसको ले जाते हैं इधर। ओके चलिए, क्वेश्चन ने पूछा है, वैसे हालांकि ब्रेक इवन पॉइंट का यानी डिजायर प्रॉफिट का एक और फॉर्मूला होता है, break even point is equal to FC और प्लस में प्रॉफिट, जितना प्रॉफिट कमाना चाहते हैं वो लिख दीजिए और डिवाइडेड बाय CPU, एक और फॉर्मूला है ये। तो सर ब्रेक इवन पॉइंट तो हमें नहीं पता, यही तो निकालना है वो वाला ब्रेक। इसको मैं ब्रेक इवन ना बोल के बेहतर रहेगा कि मैं इसका नाम थोड़ा बदल दूँ आप लोगों के लिए। सर इसको डिज़ायर सेल कह दें, Desire sale. Sir desire sale क्या होता है, हमारी इच्छा है इतनी सेल करेंगे तब इतना प्रॉफिट होगा। तो सिंपल सी बात है, ये वही तो पूछ रहा है, इतना प्रॉफिट कमाएंगे, बस आगे क्या लगा दिया, मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो वो सेल्स बताइए जहां पे हमारा प्रॉफिट इतना हो। ऑल्दो मार्जिन ऑफ सेफ्टी के और भी हमारे पास फॉर्मूले हैं। क्या है सर मार्जिन ऑफ सेफ्टी के? कुछ बच्चे सोच भी रहे होंगे, margin of safety is equal to profit divided by pvr, है ना। प्रॉफिट भी पता है हमें और हम pvr भी निकाल सकते हैं, तो ये भी निकाल लेंगे हम, और मार्जिन ऑफ सेफ्टी भी पता है। तो प्रॉफिट पता है, मार्जिन ऑफ सेफ्टी पूछा गया है, और ये चलिए pvr निकाल लीजिए। सर pvr होगा हमारा कॉन्ट्री अपॉन में सेल्स, मैं दूसरे से भी करके दिखाऊंगा प्रूफ अभी, इनटू में 100। सर 20 रुपए पुराने वाले यूनिट से ही चलेगा सारा, तो 20 माइनस 5, 5 रुपए डिवाइडेड बाय 20 रुपए इंटू में 100, pvr आ गया ये। तो क्या आएगा सर, 5 डिवाइडेड बाय 20 इंटू में 100, 25%। कितने आ गए, 25%। अब अगर 25% हमारा pvr आया है तो सर निकाल लेते हैं MOS। MOS profit क्या है डिवाइडेड बाय 0.25, ये आ गया 240, ये आ गया 240। कितने का हमारा MOS होगा? कहता है मार्जिन ऑफ सेफ्टी निकालिए, अगर if sales, margin of safety sales बताना है, if profit earn करेंगे हम कितना आपका 60,000 का। तो सर हमें और जो भी ब्रेक इवन पॉइंट होगा ना उसमें 240 का और सेल्स बढ़ाना होगा, जो भी ब्रेक इवन पॉइंट होगा, क्योंकि ब्रेक इवन पॉइंट तक तो प्रॉफिट ही नहीं होना है। तो मार्जिन ऑफ सेफ्टी क्या होता है, नेक्स्ट पेज पे ले चलें।
देखो सेल्स क्या होता है सर? सेल्स होता है ब्रेक इवन पॉइंट प्लस में MOS, ठीक है। अब हमें ये पता है कि हमें MOS पता चल गया, सेल्स ऑलरेडी हमें नहीं पता, सेल्स ही तो निकालना है। ब्रेक इवन पॉइंट नहीं पता, तो ब्रेक इवन पॉइंट निकल जाए, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो सेल्स आ जाएगा। तो ब्रेक इवन पॉइंट क्या कहता है सर? ब्रेक इवन पॉइंट कहता है सर कि हमारा फिक्स कॉस्ट रखिए और डिवाइडेड बाय आप pvr कर दीजिए, जो कि मैंने निकाल लिया है। फिक्स कॉस्ट क्या था क्वेश्चन में पीछे 630 था और डिवाइडेड बाय pvr 0.25, 630 divided 0.25, ये आ गया सर 25,20,000। तो हमारा सेल्स आ जाएगा MOS वाला 25,20,000 प्लस कितना और करना था हमें, देखिए 240 और ऐड ऑन कर दीजिए सर, 240 का और ऐड ऑन करेंगे तो 27,60,000 रुपए का हमारा मार्जिन ऑफ सेफ्टी आ जाएगा। प्रूफ भी कर लेते हैं, मैं प्रूफ कर करके दिखा रहा हूं, पहले स्टार्टिंग है, बाकी आप देखो। सेल्स है सर 27,60,000, माइनस कर दें वीसी, तो 27,60,000 डिवाइडेड बाय 20 होगा ना यूनिट, तो वीसी होगा 13,800 यूनिट है गुणा में 15, गुणा में 15, 20,07,000। माइनस क्या कर दें सर, एफसी कर दीजिए सर, जो था 6,30,000। क्या देखें 60,000 आ रहा है प्लस 6,30,000, तो आप क्या पाएंगे कि हमारा प्रॉफिट जो है वो 60,000 आ रहा है। ये प्रूफ है, ये प्रूफ है सर। एक फॉर्मूला और भी आपने ऊपर लिखा था, हाँ बिल्कुल, ऑल्टरनेटिव। मैंने कहा था डिजायर सेल्स या MOS कह लो, क्या होता है हमारा fix cost plus profit divided by PVR। Fix cost 630 plus profit कितना है सर 60,000, डायरेक्ट निकल जाएगा, डिवाइडेड बाय 0.25, तो 630 प्लस 60,000 0.25, तो देखिए 27 लाख। तो ये शायद आपको थोड़ा आसान लगे। तो देखिए जो भी आपने करना है, एक क्वेश्चन को करने के काफ़ी सारे मेथड, काफ़ी सारे फॉर्मूले हैं, तो वो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बताइए कोई डाउट है तो। चलिए पॉइंट नंबर 2, पॉइंट नंबर 1 आ गया, पॉइंट नंबर 2 पॉइंट नंबर 2 क्या कहता है, कैलकुलेट सेल्स अगर ब्रेक इवन पॉइंट डाउन हो जाए। तो सबसे पहले पुराना ब्रेक इवन पॉइंट निकाल लेंगे सर। ब्रेक इवन पॉइंट होता है sir FC divided by CPU। तो सर FC है 630 और CPU देखा जाए तो यहाँ से इन दोनों को माइनस करेंगे तो 5, तो क्या आ जाएगा ये, डिवाइड कर देते हैं 630 divided by 5, that is 126। Sir ये ओल्ड है, ठीक है। अब न्यू निकाल लेते हैं ब्रेक इवन पॉइंट। उसने बोला है कि हमारा ब्रेक इवन पॉइंट जो पहले था ना 1.26 था, तो रहने दीजिए, 1.20 अगर हम कर दें यूनिट तो ब्रेक इवन पॉइंट करिए। ब्रेक इवन पॉइंट को ही रिड्यूस कर दिया इसने, 1.20 कर दीजिए। तो ठीक है sir, new break even point देखा जाए तो break even point is equal to FC divided by CPU ही रहेगा। तो आपका मैं अगर बताऊं ब्रेक इवन पॉइंट दे रखा है 120, फिक्स कॉस्ट 630 और CPU नहीं पता क्योंकि सेल्स पूछा है, सेलिंग प्राइस पूछा है, तो CPU निकालेंगे तो निकल जाएगा, क्योंकि CPU का फॉर्मूला क्या होता है सर? सर CPU होता है हमारा सेल्स माइनस में VC, VC पता है, CPU पता चल जाए तो सेल्स निकल जाएगा। मल्टीप्लाई करिए और डिवाइड करिए, तो हम यहाँ पे देखेंगे 6, CPU क्या आएगा sir, CPU is equal to 630 divided by 120, तो 630 डिवाइडेड बाय 120 ये आ गया सर 5.25। चलिए CPU निकालते हैं, 5.25 है तो आगे क्या करेंगे हम सर? सर CPU में 5.25 है तो simple sales is equal to, या CPU को फॉर्मूला ओपन कर लीजिए, CPU is equal to sales minus VC, तो सर CPU आ जाएगा हमारा 5.25, सेल्स नहीं पता और VC 15 है तो इधर लेके आएंगे तो 20.25 आ जाएगा हमारा क्या, सेल्स। यही पूछा था क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर, ठीक है ना।